नमस्कार, मैं ankitsingh हूं और आप देख रहे हैं kisan tak। और आज हमारे साथ kisan tak के साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं IIT पटना के director professor T N Singh. Sir, आ, Kisan Tak है और तकनीक की बड़ी बातें हो रही हैं, इक्कीसवीं सदी चल रहा है, कहा जा रहा है ये युग ही तकनीक का है और भारत की ओर नज़रें सब की है। तो क्या देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर या भारत एग्रीकल्चर क्षेत्र में या ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीक को किस तरह से बढ़ावा देने के लिए आ, पटना IIT की कितनी भूमिका रहने वाली है, क्या कुछ काम हो रहा है?
जी धन्यवाद पहले तो आपको आने के लिए <clears throat> IIT campus में। अब बिना तकनीकी के कोई भी काम आजकल संभव सा नहीं लगता है और कृषि उससे अछूता नहीं है। भारत एक कृषि प्रधान देश है और हम लोग बचपन से ये सुनते आ रहे हैं, लेकिन किसानों को जब तक तकनीकी से अवगत हम नहीं कराएंगे तब तक ना उनकी आय दुगनी होने या उनके उत्पादन दुगना होने की संभावना है। IIT पटना ने कुछ पहल किया है। आप जैसा जानते हैं हमारे यहाँ तीन सेक्शन एट कंपनी है जो तकनीकी विकास में लगातार कार्यरत हैं। उसमें से टी बी आई है, टी I H है और आई सी इंक्यूबेशन सेंटर है। कुल मिला जुला के डेढ़ सौ के करीब स्टार्टअप है। लेकिन कृषि के क्षेत्र में दो तीन महत्वपूर्ण जो हम लोग काम कर रहे हैं, एक तो ड्रोन टेक्नोलॉजी है जिससे हम जो छिड़काव होता है दवाओं का या इवन फर्टिलाइज़र का भी, अभी जब से नैनो यूरिया आया है तब से छिड़काव भी करना पड़ सकता है और वो नैनो यूरिया के यूज से ऑप्टिमम फर्टिलाइज़र जितनी आवश्यकता है उससे ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने से भी उर्वरा शक्ति सॉइल की समाप्त हो जाती है और धरती जो है वो एकदम उष्ण हो जाती है, उसमें कोई पैदावार नहीं बढ़ती। तो एक जो है लक्ष्य निर्धारित करना है कि इससे ज़्यादा हमें नहीं देना है। उसमें नैनो यूरिया का छिड़काव जो है एक तो समय बचाता है, किसान को जो <laughs> जिस तरह की आपदा आती है उससे भी बचाता है, उनकी सुरक्षा भी है, और एक यूनिफॉर्म जो है समान तरह से उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है क्योंकि वो मोटराइज होता है, जो बहुत ही समय बचता है आदमी का। और हाथ में बार बार यूरिया लेने से हाथ भी क्षतिग्रस्त होता है किसानों का, बहुत सारी उसके सा, साइड इफेक्ट बहुत सारे होते हैं।
वो तमाम बहुत चीज़ों को बहुत सरल कर
उनके रख रखाव की व्यवस्था करना, यूरिया के लिए लंबी लाइन लगाना, ये सारी चीज़ों से निजात दिला देगा नैनो यूरिया जो आया है घोल। उसमें हम लोग ड्रोन के ऊपर काम कर रहे हैं। जैसा कि आपने अभी सुना, कंपनी जो है सौ करोड़ से पार उसका इवेल्युएशन हो गया है और मार्केट में, और हम लोग की इच्छा है कि ये और बड़ी कंपनी जो है पूरे देश में बने और किसान के पहली है कि हंड्रेड के पार की है और ये सब बिहारवासियों के लिए भी गौरव का विषय है।
भारत की पहली स्टार्टअप, बिहार की पहली है जो
आ, दूसरा प्रोजेक्ट हमारा है ऑप्टिमाइजेशन करना। ऑप्टिमाइजेशन की यदि सॉइल के अंदर पानी हम कभी अधिक देते हैं कभी कम देते हैं, हमें पता ही नहीं रहता कि पानी कितने समय में देना है। तो इसके लिए यहाँ के स्टार्टअप कंपनी ने कुछ काम किया है और उस शोध से ये पता चलेगा कि ये बताएंगे, किसान को सूचना देंगे कि अब आपके खेत में इतना पानी देना है, और पानी जब ही पहुंच जाएगा उस लेवल तक मॉइस्चर के, है आर्द्रता के पॉइंट पे पहुंच जाएगा तो वो अपने आप उनको सूचना आ जाएगी कि अब इरिगेशन बंद कर दीजिए। इससे दो फायदे हैं, एक तो पहला उन्नत होगा, अच्छी कृषि होगी। दूसरा पानी जो एक सबसे बड़ी समस्या है, जल संरक्षण।
जल संरक्षण की बात है।
आपने अभी सुना होगा, आप ही के चैनल ने राष्ट्रीय स्तर पर दिखाया है कि बेंगलोर में कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद, स्कूल बंद हो रहे हैं क्योंकि पानी नहीं मिल रहा है। वहाँ के मंत्री जी भी कह रहे हैं कि पानी नहीं मिल रहा है। ऐसे समय में यदि पटना का अनुसंधान जो बच्चे कर रहे हैं यहाँ के, उससे यदि हम पानी थोड़ा भी बचाते हैं, एक एक खेत में पानी दस लीटर भी बचाते हैं, सौ लीटर बचाते हैं, तो ये एक बड़ा पूरे समय में, ये एक साल में देखिएगा तो एक बहुत बड़ा प्रदेश को पूरा पानी देने के बराबर हम उसका वो निस्तारण कर रहे हैं। तो ये एक समस्या है और जिस समस्या से निजात पाना आवश्यक है, क्योंकि किसान डिपेंडेंट है तकनीकी के आधार पर, उसे कोई बताने वाला नहीं है। एक हमने सॉइल हेल्थ कार्ड बना है, उस पर भी कुछ काम यहाँ पर civil engineering department, environmental engineering department कर रहा है, पानी की गुणवत्ता पे हम लोग कर रहे हैं। तो किसानों को तकनीकी के माध्यम से किस तरह से हम बढ़िया से बढ़िया तकनीकी दे पाएँ जिससे उनका जीवन स्तर और उनकी कृषि में उन्नति होती रहे, जिससे कि उनकी आय दुगनी हो जाएगी।
तो सर ये कब तक आएगा जो
ये ड्रोन तो ऑलमोस्ट हम लोगों का टेस्टेड हो गया है और जल्दी से उसकी ट्रेनिंग भी हो रही है।
तो सॉइल
आपको ये भी खुशी होगी जान करके कि हम लोग केवल प्रोडक्ट नहीं बना रहे हैं, प्रोडक्ट के साथ साथ उसका पायलट भी तैयार कर रहे हैं, जो कि बिहार में पहली बार पायलट की ट्रेनिंग हो रही है और हर दिन ट्रेनिंग होती रहती है।
हम्म हम्म जी हाँ,
और उस ट्रेनिंग से एक ट्रेंड लोग वहाँ जाएंगे कि किसी तरह की दुविधा की स्थिति नहीं रहे और काम करके आ जाएंगे। ड्रोन का तो अन्य क्षेत्रों में भी उपयोग है, लेकिन हम लोग मूलतः कृषि के बारे में चर्चा कर रहे हैं, इसलिए मैं कृषि तक ही उसको सीमित रख रहा हूँ।
सॉइल की जो बातें कही हैं,
सॉइल का जो सेंसर नेटवर्क है वो जल्दी से ही ट्रायल के फेज में है, जल्दी से जल्दी उसका निराकरण हो जाएगा। और ये टेक्नोलॉजी, इस तरह की चीज़ें लोगों ने नासिक में शुरू की है। नासिक में इस तरह का इंफॉर्मेशन लगा है कि सेंसर बेस्ड जो है, जो जो अंगूर की खेती होती है उससे काफ़ी पानी की बचत हो रही है और किसान उससे लाभान्वित है, क्योंकि पानी का भी पैसा देना पड़ता है, बिजली का भी पैसा देना पड़ता है और श्रम भी जाता है जिसका कि कोई फल नहीं मिलता है। तो इससे दोनों से किसानों को, और इसके बाद हम लोगों का ये तमन्ना है कि हम किसानों को बुला करके उनको तकनीकी से भी रूबरू कराएं, उनको अवगत कराएं, उन्हें दिखाएं और उनके मन में एक विश्वास पैदा करें कि तकनीकी जो है ख़राब नहीं है आपके लिए, आपके स्वास्थ्य के लिए, आपके परिवार के लिए, आपकी जो खेती है उसके लिए उत्तम है। और कृषि उत्तम होगी तभी देश उन्नति करेगा और बढ़ेगा।
मतलब एक तरह से कहा जाए तो किसानों को कहीं ना कहीं अब पटना IIT बुलाएगा प्रशिक्षण, तकनीक को भी जोड़ने का एक प्रयास पूरा रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल तकनीकी को ग्रामीण स्तर तक ले जाना ये पहला दायित्व है, क्योंकि जब IIT का निर्माण हुआ था तो उस समय यही सोच थी कि भारत को किस तरह से उन्नतिशील किया जाए, लेकिन हम थोड़ा उसमें इधर उधर हो गए, भटक गए।
जी जी
लेकिन IIT पटना एकदम अपने लक्ष्य को निर्धारित किए हुए है, क्योंकि हम ऐसे प्रदेश में अवस्थित हैं जहां पर कोई बहुत बड़ी इंडस्ट्री नहीं है और कृषि ही सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, और इसको इंडस्ट्री के रूप में परिणत करना ये हमारा कर्तव्य है। और ये हम सुनिश्चित करेंगे कि निश्चित तौर पे किसान यहाँ का खुशहाल बने, उत्पादकता बढ़े, मार्केट उसको मिले और किस तरह से वो जो है अच्छे से अच्छे पैसा कमा सके उससे, क्योंकि वो अपने परिवार को सुरक्षित और समृद्ध कर सके।
सर, एक सवाल ज़रूर है, क्योंकि इस बार जलवायु परिवर्तन चूँकि तो पूरे विश्व का आ, समस्या बना हुआ है, लेकिन बिहार इस बार सबसे ज़्यादा प्रभाव प्रभाव में रहा उसके जलवायु का। और इसके साथ एक जो रिपोर्ट भी आया उसमें ये बताया गया कि वज्रपात से, बिजली गिरने से और तमाम चीज़ों से लोगों की मौत का जो है वो ज़्यादा बढ़ा है पिछले दो तीन साल के आंकड़ों की अगर बात करें तो। इसमें सबसे ज़्यादा मजदूर वर्ग या किसान सबसे ज़्यादा वहीं ग्राउंड में रहते हैं, उन पे ये ज़्यादा बिजली का असर देखने को मिलता है। तो वैसी कुछ चीज़ों को लेके भी पटना IIT ने कुछ ऐसा काम किया है कि जिससे उनकी सुरक्षा हो सके?
अब हम लोग नेचुरल डिजास्टर जो यहाँ का है स्टेट डिजास्टर सेंटर, उनके साथ मिल करके पटना IIT ने एक यूनिक लॉकेट तैयार किया है। अभी तक जो सिस्टम था उसमें आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा, किसान बादल को देखता है, खेतों में दौड़ता है, किसी को पानी अधिक हुए तो उसको काट के बाहर करना, पानी कम है तो उसको रोकना, ये काम मूलतः होता है। और उसी समय बिजली चमकती है, तड़ित आता है और उसके जान को ले जाता है। तो उस समय मोबाइल का ऐप काम नहीं आएगा, क्योंकि मोबाइल वो लेके नहीं जाता है और इतने चार्जिंग कहाँ से करेगा किसान आदमी। तो इसके दृष्टि में रखते हुए हम लोगों ने एक लॉकेट का निर्माण किया है, जिस लॉकेट का नाम है नीतीश, नीतीश लॉकेट।
अच्छा।
ये लॉकेट जो है इत्फाक से मुख्यमंत्री जी के नाम से मैच करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, ये नेचुरल डिजास्टर से प्रिवेंशन का एक एक्ट है, वो है डिवाइस है। अब ये लॉकेट का निर्माण जो है ये वाटरप्रूफ है पहला, कितनी भी बरसात हो उसमें कोई खराबी नहीं होगी। दूसरी उसकी विशेषता है कि आपके बॉडी से अपने आप जो आपका जो खून की दौड़ है शरीर में, नसों में, उससे वो चार्ज होता है ब्लड के प्रेशर से, और उसमें और कोई चार्जिंग की व्यवस्था नहीं है। वाटरप्रूफ है, सेल्फ चार्जिंग है, और जब ही आकाश के अंदर जब वायुमंडल में एक ऐसा एम्बियंस बनेगा, एक वातावरण बनेगा जिससे कि तड़ित आने की संभावना है, बिजली आने की संभावना है गिरने की, उस समय वो लॉकेट जो है ग्रीन से रेड सिग्नल देना चालू कर देगा। रेड सिग्नल देगा तो केवल किसान को हमें ये बताना है कि जब रेड आए तो आप वहां से विस्थापित हो जाइए और सुरक्षित जगह पे जाइए। हम लोग शेल्टर निर्माण के लिए भी कोशिश कर रहे हैं, बिहार सरकार को एडवाइस दे रहे हैं कि कुछ शेल्टर बनाए। नहीं भी बनाता है तो किसान को तब तक दौड़ते के भागना है सुरक्षित जगह पे, जहां पर कि उसमें ग्रीन सिग्नल आ जाए। ग्रीन आ गया इसका मतलब कि वो उस क्षेत्र से बाहर है, वो सुरक्षित रहेगा। तो ये निर्माण हम लोगों ने कर लिया है, इसका टेस्ट भी हो गया है, इसका मुख्यमंत्री जी ने देख भी लिया है, उन्होंने भी इसको सराहा है और अब इसको मास प्रोडक्शन करने के लिए हम लोग जा रहे हैं, जो हर किसान को वितरित किया जाएगा। ये IIT पटना की अनोखी पहल है। पूरे देश में मुझे लगता है कि पहले हम बिहार को दे लें, पूरे देश में इस तरह की लॉकेट पहली बार बनी है और बहुत बड़ा एक मार्केट तैयार होगा, जिससे कि काफ़ी पैसा जो है बिहार गवर्नमेंट को भी मिल सकता है इसको रखने से। तो ये IIT पटना किसानों की, चूँकि हमारे यहाँ कृषि इंजीनियरिंग नहीं है, अभियांत्रिकी नहीं है, उसके बावजूद भी किसानों के लिए तकनीकी के आधार पर हम लोग सेवा के लिए ये IIT पटना समर्पित है। Thank you.
धन्यवाद सर आपका, thank you sir. और ये हैं IIT पटना के डायरेक्टर, जिन्होंने बताया किसानों के क्षेत्र में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में कितना कुछ काम कर रहा है IIT पटना। तो सबसे बड़ी खुशी खबर ये है कि अब किसानों को जब खुले मैदान में हो, खेत में हो, तो जो बिजली की जो समस्या होती है उससे अब निपटारा मिलने वाला है और उसकी पूरी जानकारी भी आ, सर ने बता दिया।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।